मैं Dr. Richa Singh स्वागत करती हूं आपका मेरे इस YouTube channel learning basic economics with Richa ma'am. आज हम लेकर आए हैं एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर टेस्ट जो कि Finance Commission के ऊपर है। इससे पहले हम Finance Commission को एक वीडियो में डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप उसे देख लीजिए, जिसके बाद आसानी से आप ये सारे क्वेश्चंस लगा पाएंगे और अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से चेक कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टेस्ट। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who is responsible for setting up of the Finance Commission in India? Bharat में वित्त आयोग का गठन के लिए सबसे ज़्यादा जो श्रेय दिया जाएगा वो किसे दिया जाता है? तो इसका आंसर है बी आर अंबेडकर। जी हाँ, बी आर अंबेडकर का नाम आता है सबसे पहले भारत में वित्त आयोग का गठन इन्हीं के कारण किया गया था। सेकंड क्वेश्चन है, which of the following statement talks about the formation of the Finance Commission? यानी कि वित्त आयोग के बारे में संविधान की किस धारा में या किस अनुच्छेद में बताया गया है? तो इसका आंसर है Article 280। 280 आर्टिकल में वित्त आयोग के बारे में व्याख्या की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who establishes the Finance Commission in India? Bharat में हर बार जो वित्त आयोग बनता है इसको कौन बनाता है या कौन इसका गठन करता है? देखिए, हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि जहां भी Finance Commission का आ, आ, नाम आता है तो वहां पर हमें याद रखना है राष्ट्रपति। सारी चीजें या जिम्मेदारियां यहाँ पर राष्ट्रपति के हाथ में, जैसे नीति आयोग प्रधानमंत्री से रिलेटेड है, ठीक उसी तरीके से वित्त आयोग राष्ट्रपति से रिलेटेड है। तो यहाँ पर नाम आता है राष्ट्रपति का, प्रेसिडेंट। नेक्स्ट है, Who determines the eligibility of members of the Finance Commission? जो सदस्य होते हैं Finance Commission के, वित्त आयोग के, उसमें देखिए एक हमारा हो गया चेयरमैन और चार यहाँ पर सदस्य होते हैं। तो यहाँ जो सदस्य हैं उनका चुनाव तो चुनाव या सिलेक्शन तो राष्ट्रपति करेगा, लेकिन उनकी योग्यता क्या होगी ये सब चीजें संसद निर्धारित करती है। तो आंसर हमारे यहाँ पर आ जाएगा पार्लियामेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many finance commission Finance Commissions have constituted have been constituted in India till date? अब तक भारत में कितने वित्त आयोग बनाए जा चुके हैं? आंसर है पंद्रह। पहले चौदह था, लेकिन 2017 में पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन कर दिया गया था, जिसकी जो रिकमेंडेशंस हैं वो 2020 से लागू हो जाएंगी। नेक्स्ट है, how many members are in the Finance Commission of India? वित्त आयोग में कितने सदस्य होते हैं? तो इसमें चार सदस्य होते हैं और पांचवा चेयरमैन होता है। तो यहाँ आंसर हमारा हो जाएगा फोर। नेक्स्ट है, which of the following statements is not correct? कौन सा जो कथन है वो सही नहीं है? देखते हैं। The first Finance Commission was constituted in 1951, सही है। Chairman of the first Finance Commission was Mister Santhanam, ये हमारा यहाँ पर गलत हो जाएगा क्योंकि नियोगी जी थे फर्स्ट Finance Commission के अध्यक्ष या चेयरमैन। इसके बाद chairman of the twelfth Finance Commission was C Rangarajan, ये भी हमारा सही है, तो आंसर हमारे यहाँ पर हो जाएगा बी। नेक्स्ट है, which factor got the highest priority in tax distribution to the states? ये वित्त आयोग का काम ही है कि किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा जो शुद्ध आय है टैक्स से प्राप्त वो वित्त राज्य और केंद्र के बीच में। तो यहाँ पर इन्होंने कहा है कि जो हाईएस्ट प्रायोरिटी है इन tax distribution, जो स्टेट्स को या राज्यों को टैक्स का भाग दिया जाता है उसमें किस चीज़ को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस या प्रायोरिटी दी जाती है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा income inequality in the state, यानी कि आय का आय की असमानता जिस राज्य में ज़्यादा होगी ओबियसली उसको ज़्यादा भाग मिलेगा। यहाँ पर अगर हम देखें तो इसका वेटेज कितना होता है, इनकम इनइक्वलिटी जो स्टेट में है उसके लिए वेटेज 50% रखा गया है, जो कि सबसे ज़्यादा है। इसके बाद पॉपुलेशन आती है जिसके जो जिसका वेटेज 17.5% होता है tax distribution के लिए। नेक्स्ट है, what is the constitution of the Finance Commission, यानी कि क्या उसका गठन किस तरह से होता है, कितने लोग उसमें होते हैं, इसमें आएगा। तो यहाँ पर हमें पता ही है एक चेयरमैन होता है और चार सदस्य होते हैं, तो यहाँ पर सी आंसर हमारा सही हो जाता है।
नेक्स्ट है chairman of Finance Commission submits his report to. बताइए अब किसको सबमिट करता होगा चेयरमैन? जी हाँ, क्योंकि यहाँ पर राष्ट्रपति का ही मुख्य रोल हो जाता है तो वो अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को ही सबमिट करता है। Answer is D, president of India. Next है which of the following has never been the chairman of the Finance Commission? कौन ऐसे व्यक्ति हैं इनमें से जो कि Finance Commission के या वित्त आयोग के चेयरमैन नहीं रहे हैं? तो फर्स्ट प्रणब, हाँ जी यही है हमारा आंसर, प्रणब मुखर्जी कभी भी इसके चेयरमैन नहीं रहे हैं और बाकी ये तीनों लोग रह चुके हैं। नेक्स्ट है which of the following statements is not correct, मतलब कौन सा कथन सही नहीं है। देखते हैं चलिए। ए है the first Finance Commission was constituted in 1955। आ, ये तो गलत हो जाएगा क्योंकि इसका इसको तो कॉन्स्टिट्यूट किया गया था 1951 में, तो हमारा आंसर यहाँ पर ये हो ही जाएगा। इसके बाद which of the following criteria is not kept in mind by the Finance Commission while deciding the share of states? जो राज्यों का भाग निर्धारित किया जाता है उसमें कुछ चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है, तो इन चारों में से ऐसा कौन सा पॉइंट है या कौन सी चीज़ है जिसको ध्यान में नहीं रखा जाता? देखते हैं चलिए। Demographic changes in the state बिल्कुल रखा जाता है। Forest area in the state ये भी इंपॉर्टेंट है। Income inequality in the state ये तो हमने पढ़ा ही था, सबसे ज़्यादा इसका वेटेज होता है 50%। Level of education in the state ये हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि लेवल ऑफ एजुकेशन को यहाँ ध्यान में नहीं रखा जाता है। नेक्स्ट है which of the following roles या फंक्शंस या responsibilities are not under the purview of the Financial Commission, कि जो वित्त आयोग है उस वो इनमें से कौन सा कार्य नहीं करता है या क्या इनमें से पॉइंट है जो उसके काम नहीं है। चलिए चेक करते हैं एक बार। Sharing of net proceeds of taxes between the centre and state, ये तो मुख्य काम है वित्त आयोग का कि जो कर से प्राप्त शुद्ध आय है उसको राज्य और केंद्र के बीच में बांटा जाना। Recommending principles for governing the grants in aid to the states by the centre, ये भी करता है। Recommendations on matters referred to it by the president, ये भी करता है, कोई भी मैटर जो प्रेसिडेंट लेकर आएगा वो भी। नेक्स्ट है preparation and periodical revision in electro electoral rolls. जी हाँ, ये कार्य वित्त आयोग का नहीं है, ये इलेक्शन कमीशन का या चुनाव आयोग का कार्य है। तो चौथा हमारे यहाँ पर गलत हो जाता है, तो आंसर हमारा हो जाएगा डी, यानी कि ओनली फोर। नेक्स्ट है on which of the following matters does the Finance Commission make recommendations to the President of India. इनमें से कौन सी रिकमेंडेशन ऐसी है जो कि वित्त आयोग करता है भारत के राष्ट्रपति से? The distribution between union and states of net proceeds of taxes, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट काम है वित्त आयोग का। The principles which should govern the grant in aids of the revenues of the states out of the consolidated fund of India, ये भी काम है। तो यहाँ पर आंसर हमारा हो जाएगा कि दोनों ही सही हैं, तो answer C is correct, both one and two. Next है which of the statements given below is या are correct with regard to the Finance Commission. इन दोनों में से कौन सा कथन या दोनों कथन जो भी है सही है। The recommendations of the Finance Commission cover a period of 5 years, बिल्कुल सही। uh, पाँच साल का कार्यकाल होता है एक तरीके का इसकी रिकमेंडेशंस के लिए। The report of Finance Commission is submitted to the Prime Minister, ये गलत है क्योंकि रिपोर्ट किसको देता है वित्त आयोग? राष्ट्रपति को देता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा वन, क्योंकि केवल पहला कथन सही है, दूसरा कथन गलत है। Which of the following statements about the Finance Commission is not correct? कौन सा सही नहीं है या गलत है? एक बार देखते हैं। The commission comprises a chairman and four other members, सही है। The parliament is authorized to determine by law the qualifications of the members, ये भी सही है, क्वालिफिकेशंस तो संसद ही निर्धारित करती है। All the appointments are made by the President of India, बिल्कुल सही। All the members have to be from Indian Economic Services और इंडियन स्टैटिस्टिकल सर्विस, नहीं, ये गलत है, ऐसी कोई बाउंडेशन इसका सदस्य बनने के लिए नहीं है।
नेक्स्ट है, who was the chairman of the first Finance Commission of India? सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन और सबसे आसान भी। That was appointed in 1951, K C Neogy. ये पहले वित्त आयोग के चेयरमैन थे। ये वैसे भी नाम सबको रटा हुआ होना चाहिए, K C Neogy. Who was the chairman of the 13th Finance Commission? 13th का इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, फिर भी हम एक बार देख लेते हैं कि 13th Finance Commission के जो अध्यक्ष थे वो थे के सी, ये थोड़ा सा यहाँ पर गलत हो गया है, इसका आंसर है Vijay L Kelkar. 13th Finance Commission के अध्यक्ष थे विजय केलकर। नेक्स्ट है the 13th Finance Commission of India whose chairman was Vijay Kelkar had allo- allocated what percentage of central tax revenues were shared by the center with the states. देखिए जो, अ, करों से प्राप्त आय है उसका कितना भाग स्टेट को दिया जाए, तो एक मोटा तो, अ, मोटे तौर पर इसको समझ लीजिए कि जो थर्टींथ कमीशन था उस कमीशन में, या थर्टींथ तक कह सकते हैं, राज्यों को दिया जाने वाला भाग 32% होता था। इसके बाद फोर्टींथ कमीशन ने इसको बढ़ा दिया था। फोर्टींथ कमीशन ने इसको 10% बढ़ाकर 42% कर दिया था। ठीक है, थर्टींथ तक ये 32% था और फोर्टींथ कमीशन में 42% हो गया। और अब 15th कमीशन जो है उसमें इसको 1% डिडक्ट करने की रिकमेंडेशन दी गई है कि इसको 42 से घटा के 41 कर दिया जाए, जिससे कि जो एड-, 1% का डिफरेंस आता है वो 1% नए बनने वाले यूनियन टेरिटरीज को दे दिया जाए, जैसे जम्मू कश्मीर, अ, जम्मू कश्मीर और लद्दाख है। तो यहाँ पर आंसर हमारा हो जाता है 32%। ये थोड़ा सा आप समझ सकते हैं, मिस्टेक कंप्यूटर में, अ, एनिमेशन में हो जाता है। तो आंसर है 32%। नेक्स्ट है who is the chairman of the 14th Finance Commission. तो 14th Finance Commission के अध्यक्ष कौन है या कौन थे? Y V Reddy. Y V Reddy 14वें वित्त आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट है which of the following states got the highest share in taxes by the 14th Finance Commission recommendations. तो यहाँ पर आंसर हमारा उत्तर प्रदेश है। वैसे भी बड़ा भी है, पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, आप समझ सकते हैं, और जनरली यूपी का ही इसमें, अ, हिस्सा हमेशा सबसे ज़्यादा रहता है।
Which year's population level is considered by the 14th Finance Commission while deciding the share of states? तो ये जो इसमें हम पॉपुलेशन की बात करते हैं तो यहाँ आता है 1971। इसका रीज़न है कि यहाँ पर जनसंख्या नियंत्रण की जो नीति अपनाई गई थी तो उसमें आगे बहुत ज़्यादा इश्यूज ना हो, क्योंकि बहुत से स्टेट्स अपने एरिया की पॉपुलेशन को कंट्रोल करना चाहते थे, तो उनको यही डर था कि हमारी पॉपुलेशन अगर कम हो जाएगी तो ऐसा ना हो कि आगे के लिए हमें एड्स मिलना या जो भी हमारा शेयर है वो भी कम हो जाएगा, क्योंकि हम अपनी पॉपुलेशन पे कंट्रोल कर लेंगे और वहीं पर जो स्टेट इस पॉपुलेशन पे कंट्रोल नहीं करेंगे उनका हिस्सा बढ़ता चला जाएगा। तो इस दुविधा को दूर करने के लिए डिसाइड किया गया था कि इवन इलेक्शंस में भी आप बहुत सी जगहों पर देखोगे कि जो पॉपुलेशन कंसीडर की जाती है वो 1971 की ही की जाती है, उसके बाद की नहीं होती। हालांकि इसको चेंज करने के लिए डिस्कशंस चल रहे हैं, लेकिन ऐसा अभी कुछ आ, प्रकाश में नहीं आया है। तो इसमें जो जनसंख्या अब तक कंसीडर की जाती है वो 1971 ही की जाती है, तो इसलिए 14th Finance Commission भी इससे अलग नहीं है, तो 1971। नेक्स्ट है, which statement about the 14th Finance Commission is not correct? कौन सा सही नहीं है? ए है the 14th Finance Commission has tenure of 2015-20, सही है। It has recommended the share of states to 42% in tax collection of the central government, ये भी सही है। The highest tax component of total taxes is given to Maharashtra, ये गलत है क्योंकि सबसे ज़्यादा शेयर किसका रहता है नॉर्मली? उत्तर प्रदेश का ही रहता है, तो वही 14th Finance Commission में भी था, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट है, who is the chairman of 15th Finance Commission? ये भी बहुत आप समझ के चलिए, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, ये रटा होना चाहिए कि 15th वित्त आयोग के अध्यक्ष यहाँ पर है N K Singh. What is the period of 15th Finance Commission? Period इसका आ जाता है 2020 से 2025। इसका गठन कर दिया गया था 2017 में, लेकिन जो इसकी रिकमेंडेशन इंप्लीमेंट होंगी, लागू होंगी, वो 2020 से 25 के लिए होंगी। Which of the statements given below is are correct with regard to the recommendations of 15th Finance Commission? पंद्रहवें वित्त आयोग की जो रिकमेंडेशन है उनके विषय में क्या बात सही है? The share of states in taxes is recommended to decrease from 42 to 41% in 2020-21, सही है।
नेक्स्ट है The 1% decrease is to provide for the newly formed union territories like Jammu Kashmir and Ladakh. तो ये भी हमारा बिल्कुल सही है। तो आंसर हमारे दोनों ही सही है, बोथ वन एंड टू। तो यहाँ पर हमारे क्वेश्चन आंसर टेस्ट खत्म हो जाता है। उम्मीद करती हूँ आप इसको अच्छे से सॉल्व कर पाए होंगे। और ये मान के चलिए अगर आपने ये सारे क्वेश्चन अच्छे से हल कर लिए हैं, सॉल्व कर लिए हैं, तो आपका ये टॉपिक बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। और इसके साथ ही मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, जिससे आगे के टॉपिक्स भी आपको देखने के लिए मिलते रहें। धन्यवाद।